हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत भारत के महान ग्रंथों और काव्यों का संपोन संक्रण सब्सक्राइब करें तिलक सीटा राम चरित हति भावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुने पुने कितने हो सुने सुनाए ये की प्यास मुझेत न बुचाए स्क्राइब स्क्राइब कि दोहरपाल अपने राजा को जाकर सूचना देदो कि शिराम प्रमु इतने दयावान है उन्होंने उसके पुत्र का मित्र शरीर बड़े आदर से वापस लोटा दिया है अब वो अपनी रीती के अनुसार उसकी अंतेश्टी क्रिया कर सकते हैं दब तक हम लंका पर आखमर नहीं करेंगे उसके बश्चात वो ये निश्चय कर ले कि अब भी श्री राम प्रभु की शरुर में आना है या युद्ध करके लंका का पूर्ण विनाश करना है लंका निवासी इस बात का विचार करके अपना अपना मत अपने हंकारी राजा तक पहुंचा दें तो उनका भला हो सकता है जाए श्री राम एक राज उत्र एक तेजवंद एक शक्तिमान कहला के गया परण वीर की भाति वीर के हाथ वीर गतिपा के सनन्मान सहे रगुवर ने उसे हे जानिच वस्तर उढ़ा के लंका का दीप लंका के दौर अनुमान रखती अलाके जाए लंका अर्म था क्या इस चतावनी से भी महाराज नहीं जागेंगे तुम्हारा अभी प्राय है कि वह हार माल ले हार नहीं मानेंगे तो इंद्रजीत की तरह वह भी जिवित नहीं रहेंगे फिर क्या लाब परंतु हार कर जीने से भी क्या लाब फिर तो प्रजा भी उनका आदर नहीं करेगी प्रजा का आदर केवल वीर्ता पूर्वा की उद्ध करने से ही नहीं मिलता, कुछ और भी गुण होने चाहिए राजा में यदि वो इस उद्ध में जीत भी गया तो प्रजा का क्या हित होगा? उन्होंने अपनी काम वासना की पूर्ती के लिए लाखो और हजार उस्तुरियों को विद्धवा और माओं को पुत्रहीन कर दिया है मुझे तो ये श्री राम कोई बहुत भले मनुश्य लगती है देखो राशकुमर की शव को निरादर से नहीं वरन अपनी स्वेम की चादर से ठांग कर भीजा है लंका पुरी के दुर्ग का यह स्तंभ तहतं देह गया लंके शुके इस लाड लेका रख लसमें में गया आघात पर आघात कितने ही दशानन सेह गया पर इस कुठारा घात से जौला मुखी बन रह गया पर इस कुठारा घात से जौला मुखी बन रह गया प्रतिशोद इंग्रजीत तुम्हारे वद्ध का प्रतिशोद तुम्हारा पिता लेगा अपने किसी पुत्र से हमने इतना प्यार नहीं किया जितना तुम से किया तुम्हारा वद्ध करने वालों को मैं कभी श्मा नहीं करूंगा उनके सारे कुल का विराश कर दूंगा तीनों लोकों का विद्वश कर दूंगा ऐसी तरही तरही मचा दूंगा कि एक दूसरे को शरन देने वाला कोई नहीं रहेगा लंकेश आप सारे संसार का विद्वन्स कर देंगे तो क्या इंद्रजीत की आत्मा को सुक पहुँचेगा नहीं हाँ महराज इंद्रजीत के अंतिम शब्द याद कीजिए जब वो आपको समझाने आया था कि आपका और लंका का कल्यान इसी में है कि आप राम को पहचाने यदि आपने सच मोच इंद्रजी से प्यार किया है तो उसके अंतिमिक्षा पूरी कर दीजिए सीटा को उसके पत्वी के पास पहुँचा दीजिए सीटा सीटा सारे अनुष की जड़ सीटा सारे सरनाश की मूल सीटा में घनाज की मृत्यू का कारण सीता आज उस अजर्स की जड़ को ही हम मिटा देंगे सीता को ही यम लोग पहुचा देंगे यम लोग सीता एक एक करके तू हमारे कुल के समस्त यद्धाओं को खा गई है तू नारी नहीं पिशाचनी है पिशाचनी आज अपने पुत्र के प्राणों का मोल हम तुम्हारे प्राणों से चुकाएंगे तुम्हारे प्राणों से नहीं ऐसा निंदनी एकार महराज रावण को शोबा नहीं देगा दानव राज मैं यदि आप मेरे श्वसूर नहोते तो जिस हाथ ने रावण का हाथ पकड़ा है आज हम उस हाथ को एकार देते आज शोबा आशोबा की बात करने का समय कह रहे गया है मेघ लौस की मृत्यू ने हमें उन्मत कर दिया है आज हमें आभास हो गया है कि तुम्हारे लोक विजई के द्वारा दी हुई इस चंद्रहाज से एक निर्बल अपने अधीन नारी का वद करके अपनी कीर्थी को कलंकित करोगे दानो राज वा नारी ही तो हमारी कीर्थी का सबसे बड़ा कलंक बन चुकी है हमारी सुक्षान्ती अश्वर्य और भरे पुरे परिवार के सरुनाश का कारण है उसे मिठाकर अंतरबित वक्ती प्रती हिंसा की ज्वाला तो ठंदी हो जाएगी हे दशानन जिस चंद्रहाज से तुमने दिख दिगन पे अपने प्राकरम की धाग जमा दी जिसकी धार से तुमने इंद्र कुबेर दिख पालों के शीश अपने चड़नों में जुका लिए उसे एक निर्दोष्ट निरी नारी के रख से रंजित करोगे तो तुम्हारे अराद भगवान महादेव भी तुमें शमा नहीं करेंगे इस तरी हत्या से बड़ा पाप, अधर्म और कायरता दूसरी नहीं नहीं, सीता जैसियमंगल कर इस तरी का वद कोई पाप नहीं वो इस योग गिन नहीं कि उसके लिए इतना मोल चुका आ जाए नहीं वस आज जो हम मोल चुका रहे हैं वो सीता का मोल नहीं चुका रहे है लंका की रक्षा का मोल चुका रहे है यदि इंदर जीत और पूज मालवान के संदी के परामर्श को आप नहीं मानते तो दूसरे दिश्टी कौन से सोचिए शत्रू ने रक्षोच चाती को मिठाने के लिए आक्रमन किया है हमें अपनी जाती और उसके गौरों की रक्षा करनी है इस समय ये आवश्च है कि हमारा राजा को ऐसा कार ये न करे जिससे हमारी जाती के गौरों को कोई धबा लगे आज हमारा सबसे वीर योद्धा लंका का सबसे अमूल रत्न मारा गया है ये परम्दुख और संकट की घड़ी है ऐसे ही समय में जात्यों की सब्बत और उनके धैरी की परिक्षा होती है यदि आप सीता का इस निसाय अवस्ता में वद्ध कर देंगे तो सब कहेंगे की रावण युद्ध में राम से टक कर नहीं ले सका तो एक निसाय इस तरी का वद्ध करके अपनी वीरता दिखा रहा है लंकेश ये धैर धारन करने का समय है इस समय सारी लंका आपके मूग की और देख रही है कि उसके राजा में कितना सा हस, कितना धैर ये है अब आपके कंदों पर लंका की रक्षा का सारा उत्तरदाईत्व आ पड़ा है क्या महान रावण अपने उत्तरदाईत्व को समभा लेगा या नहीं? अवश्य समभा लेगा दशानन, एक बार फिर सोच लीजिए राज़ का उत्तरदाईत्व ये भी है कि अपनी प्रजा के हित के लिए अपने अंकार की बली दे कर भी शत्रु से संधी कर ले जिससे उसकी प्रजा का संघहार होने से बच जाए अब भी प्रजा को संगार से बचाने की शक्ती अब भी अक्ले रावण में है दान और राज क्या लंकावासी ये नहीं जानते कि उनका राजा तीनों लोकों का विजेता है ना रावण के बाहु निर्बल हुए हैं ना उसके अस्त्र सस्त्र कुंद हो गए हैं जाओ उनसे जाकर कह दो हमें सेना की कोई आशक्ता नहीं हम वकेले ही संसार की सारी सेनाओं का संगार कर सकते हैं कल हम युद्ध में अपने अजयरत पर निकलेंगे जिसे देवता भी परास नहीं कर सकते फिर उन दो बेचारे मानुओं की क्या शक्ती बस बहुत हो चुका उनसे खिलवार अब उन दोनों का अंतसमय आ गया है उन दोनों का अंतसमय आ गया है अजयरत नंदन राम नहीं शी अगस्ति के श्री चलनु में प्रनादी नहीं करता है विजयी भावा यशस्वी भावा आए आसन ग्राण की जे महरची पदारिये आपने ऐसे समय में दर्शन दिये मैं आपका बहुत आभारी हूं आपकी दर्शनों को मैं भगवान का आशिरवाद मानता हूं अब मेरे सारे मनुरत सफल हो जाएंगे राम आपके मनुरत तो संकल्प करते ही सफल हो जाते हैं इस समय मैं दैवी प्रेड़ना से एक आवश्यकार से उपस्थित हुआ हूं आज्या कीजी अब आपके धर्म युद्ध का अंतिम चरण आ गया है और यही सबसे भीशन भी होगा अब आपका और रावन का युद्ध होगा रावन महाबली है समस्त अस्त्रों का ज्याता है उसी प्रकार आप भी अस्त्र सिथ हैं तीनों लोकों में कोई अस्त्र ऐसा नहीं जिसका आपको ग्यान नहीं सारे यस्त्र आपके आधीन है, परंतु रावन इसके अत्रिक्त प्रकांड मायावी है, उसे समस्त मायावी विद्याओं का अभ्यास है, और उसे श्री ब्रम्भा और भगवान श्यू के द्वारा बहुत से वर्दान भी प्राप्त हैं। कि मैं आपको युद्ध में जाने से पहले आधित्य हर्दे स्तोत्र की शिक्षा प्रदान करूँ। ये सनातन रहस्य है, इसके जब से आप युद्ध में अपने समस्त शत्रों पर विजय पाओगे। इस रहस्य का नाम है आधित्य हर्दे। ये परम पवित्र और संपून शत्रों का नाश करने वाला स्तोत्र है। इसकी दैवी शक्ति से आप राक्षसों की माया से सुरक्षित रहेंगे। आपका आउतार जिस ही तो हुआ है उसकी सभलता के लिए आपका विजय होना परमावश्यक है। इसलिए अब आप इस परम कल्यान में और अक्षय स्तोत्र का मेरे साथ उचारन करके इसे मुझसे ग्रान करें। ओम अस्यस्तोत्र आगस्त्यरिश्यनुष्टूपचंदाह आधित्यहृदयभूतो भगवान ब्रह्मा देवता निरस्ताशेषविज्ञतया ब्रह्मा विद्यासिध्धौ सरवत्र जयसिध्धौच विनियोग। ओम रश्मीमते नमहा ओम रश्मीमते नमहा समुध्यते नमहा समुध्यते नमहा देवासुर नमस्कृताय नमहा देवासुर नमस्कृताय नमहा विवस्वते नमहा भास्कराय नमहा भास्कराय नमहा भुवनेश्वराय नमहा भुवनेश्वराय नमहा नमह पूर्वाय गिरये पश्चिमा याद्रये नमहा जोतिर गणा नाम पतये दिनाधि पतये नमहा जयाय जय भद्रयो हर्यश्वायो नमो नमहा जयाय जय भद्रयो हर्यश्वायो नमो नमहा नमो नमहा सहस्रांशो आदित्यायो नमो नमहा नमो नमहा सहस्रांशो आदित्यायो नमो नमहा कराल भाल पट्टिका थगत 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 वलत्त नंजया धरेकुत पचंड पंच सायके धराधरेंद्र नंदिने कुचाक्र चित्र पत्रक प्रकल्पनेक शेल्पनी प्रिलोच नेम तिर्ममा नमा उग्राय विराय सारंधाय नमो नमा नमा पत्म प्रभुधाय प्रचंडाय नमो तुदे तमोगनाय हिमगनाय शत्रुगनाय मितात्मने क्रत नत्नाय दिवाया जोतिशाम पत्ये नमा जोतिशाम पत्ये नमा प्रखुल नील पंकजप्रपंच काली मच्छटा विडंबिकंधकंधरा रुची प्रभंधकंधरम स्मरचिदम पुरचिदम पवचिदम मखचिदम गजचिदांदकचिदम तमंदकचिदम भजे आदित जाए नमो नमा आदित जाए नमो नमा आदित जाए नमो नमा नाना जी यहाँ कवच हमें ब्रह्मा जी ने प्रदान किया था हमने हजार वश्टक कठोड तबस्या करके इसे प्रात किया है इसे पहनने के बश्यात इंदर भी हमारे सामने आने का साहस नहीं कर सकता तो फिर दूसरा कौन आएगा यहाँ कवच अभेध है अजय है कोई अस्त्र इसका अभेदन नहीं कर सकता परनतु किसी अबला का श्राप तो इसके टुक्डे टुक्डे कर सकता है हाँ नाथ यदि कोई सतीस्त्री श्राप दे तो स्वेम ब्रह्मा शिब्य उससे किसी प्रकार से आपकी रख्षा नहीं कर सकते फिर यह कवच क्या कर लेगा और सीता तो परम सतीस्त्री है मुझे बसूसी से डर लगता है कि वो कहीं आपको श्राप न दे दे वो तो महान पती व्रतास्त्री है उसका श्राप कभी व्रता नहीं जा सकता और वहाँ कोई कवचादी काम नहीं आ सकते मैं आपकी वीरता पर संदे नहीं कर रही है आपकर सामना तो देव दानव कंधर के नर कोई नहीं कर सकता फिर केवल एक नर की शक्ती आपके सामने क्या चीज़ हो सकती है परन्तु एक पती व्रता के शाप में इतनी शक्ति है कि वो एक महाशक्तिवान राजा को भी भस्म कर सकती है इसलिए आज मेरी इतनी सी प्रावनस विकार कर लीजिये नाथ कि अशोक वाटिका से सीता को मुक्त करके उसे उसके पती के पास वापस लोटा दीजिये महरानी मंदोदरी यह समय सोत्या डाका नहीं यह समय अपने देश की आनका है लंका की लंका निवास्यों की और उन युद्धाओं की आनका है जिन्होंने लंका के नाम पर अपने प्राणों की बली दे दी यहीं इसी प्रकार दातों में घ्रास का तिन का दबाकर शत्रों के चर्णों में मस्तक नवाना था और उसकी स्त्री को भेड़ सुरू पुर्ण उसके पास लोटा देना ही था तो इतने युद्धा, अपने और अपने भाईयों के इतने पुत्र क्यों मरवा दिया हमने कुम्बकरण, प्रहस्त, महापार्ष, अतिकाय, कुम्बनिकुम और हमारा सबसे वीर पुत्र मेगनाद आकर हमसे पूछेंगे कि अंत में यही करना था, तो हमें क्यों मरवा दिया तो हम क्या उत्तर देंगे तुम्हें उनकी चिंता है, जो मर चुके हैं परंतु मुझे उनकी चिंता है, जो अभी जीवित है यदि हम उनको बचा सकें, तो देश और जाति का भविश्य बच जाएगा हे दशानन, इस देश का भविश्य इस समय तुम्हारे हाथों में है यदि तुम चाहो तो इसका विध्वन सोने से बच सकता है तुम चाहो तो आज लंका मर सकती है और तुम चाहो तो आज लंका जी भी सकती है नाना जी जीना अच्छी बात है परंतु जो अपनी आन को बेज कर जीते हैं वारांग नाओं की भाती उनका कोई आदर नहीं करता मृत्यू तो एक दिन अवश्या आएगी परंतु जो कायर होते हैं वो मृत्यू के आने से पहले कई बार मर जाते हैं जो जीवन के अंतिन दिन तक अपना मस्तक किसी के आगे जुकने न दें जो वीरों की भाती लड़ते हुए मर जाएं उसके जीने में भी शान है उसके मरने में भी शान है इसलिए नाना जी आज मुझे जीवन के मोह की बाते मत करो आज मुझे एक वैरागी की भाती अपना कृतव्य समझकर निश्काम युद्ध करने दो यही मेरा कृतव्य है इसी में रावण की शान है इसी में लंका की आन है राम यदी नर है तो वो आज मेरे हातों मारा जाएगा और यदी भगवान है तो रावन का वद्ध करने में उसकी जितनी ख्याती होगी उतनी ही ख्याती युग युगांता तक रावन की भी होगी तीनों लोग और तीनों कालों में हम दोनों का नाम सरवदा एक साथ ही लिया जाएगा महरानी मंदोदरी हमारे शरीर नश्वर है आत्मा अमर है इसलिए शरीर रहे न रहे इसका शोक न करना केवल इतना विश्वास रखना कि तुम्हारा रावन कभी नहीं मरेगा मरता वही है जिसकी कीर्टी मर जाती है रावन की कीर्टी दिख दिगांतर में अमर रहेगी रावन अमर रहेगा रावन अमर रहेगा रावन अमर रहेगा रावन अमर रावन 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 रा हाई है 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 लंका के शुरूरी सेनानियों यह राक्षजाज़ाती कि त्यांस का वक्षण है जब यह तो राक्षजाज़ाती मिट जाएगी यह तीजों लोकों हुए उसकी जेजेकार होगी जीवन में कभी कबार वो दिन आता है जब प्राणी अपने हाथों से अपना इतिहास लिख सकता है आज वही दिन है जब हमेनकेवल अपना अपना वरण अपनी जाती का अपने देश का इतिहास अपने वक्त से लिखने का समय आ गया है शत्रु का मनोमल आज बड़ा हुआ है दुरगष महाबली कुम्बकर और इंद्र विजेता मेगना जैसे पराकम वीरों को उद्होंने एक देश त्रुही की सहायता से पराभुत कर दिया है परंतु वो नहीं जानते कि अप्ते देशी गौरव पताका को उचा उठाने के लिए लंका का बच्चा बच्चा इंद्र जीत और कुम्बकर बनकर उन पर तूट पड़ेगा हमने संकल्प किया है कि राम और लक्ष्मन लंका से जीवी तही जा सकेंगे इसी धर्ती पर उनकी समाधी बन जाएगी आज का युद्ध भीषण युद्ध होगा जीवन मृत्यू के इस खेल में वही हमारे साथ चले जो मृत्यू से भए नखा है जो मृत्यू के आलिंगन से नहीं डरता वही वीरों की भाती जी सकता है आज असुर जाती के गवरों पर लंका की आन पर अपते रजा के साथ जो इस स्यग्य में अपते प्राणों की आहूती देने को तयार हो वही हमारे साथ रन भुमी में आए जो पराभों से प्राण विसर जंग से भैभीत हो वो भी लोड़ जाए हमारी और से आज्या है लंका के बाके शुर्वीरों अब युद्ध आज्या और आदेश का नहीं उस सर्क का है जो उस सर्क के लिए तयार हो वही हमारे साथ आए हम तयार है हम तयार है अक्री सास तक लड़ेंगे आगी सास तक लेगे वर्य जयार भज़ेंगे जा रखना लड़क से तुसे पीट दिखारे वालों के लिए लंका में को इस्थान नहीं उनका इस्थान यम्लोक में होगा यम्लोक में केवल यम्लोक में होगा हो लो बेसा दुराई दो जी लोग! वों लोते सरच किणा रहूओ जैल PUR SINGBIN, KUR CERNטJİD, KUR CERNETJİD आप सब जिस कारे के लिए इतनी दूर तक मेरे साथ आए हैं जिसके लिए आपने समुद्र पर सेतु बांद कर उस विशाल जलराशी के उपर मार्ग बनाया है आज उस कारे के पूर्ण तया सफल होने का समय आ गया है रावन के सारे योद्धा सारे पुत्र और भाई एक एक करके विनाश को प्राप्थ हो गए है रावन के सबसे वीर पुत्र मेगनाद को वीरवर लक्षमन ने धराशाई कर दिया है और अब रावन स्वयम युद्ध करने आ रहा है इस महा युद्ध में यह अंतिम प्राक्रम का वसर है यह वोक्षन है जब दो प्रतिद्वंद्यों का भाग इतिहास के पलले में तोला जाएगा आज हम सब को अपनी विजय गाथा इतिहास के पन्नों पर लिखनी है मैं आप सब के सामने प्रतिग्या करके कहता हूँ कि आज संग्राम में देवता, किन्नर, गंधर्व, सिद्ध और चारणों सही तीन और लोकों के प्रानी राम का रामत्व देखेंगे आज मैं वो पर अक्रम दिखाऊंगा कि जब तक ये प्रतिवी रहेगी इस चराचर जगत के समस्त जीव और देवता भी उसकी चर्चा करेंगे लावड पर पहला प्रहार, अंगद और हनुमान करेंगे नल और नील पश्चमी मोर्शे पर सेना कसंचालन करे जामवन जी आप और केसरी जी महराज विभीशन की सुरक्षा का ध्यान रखे आज रावण अफसर पाते ही विभीशन जी पर अवश्य प्रहार कर सकता है शिरी राम की आज्या है कि उनकी सुरक्षा का विशेश ध्यान रखा जाए विभीशन की सेना पर इस प्रकार टूट पड़ों जैसे हिरनों के जुंड पर सिंग आक्रमन करता है आक्रमन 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 फ्रेंज अबन आज अपते सुरी के समान तियसी बाड़ों द्वारा वनवासी राम लक्ष्वर्ण को यम्लोग पोचाकर में घनाद कुम्मकरन प्रहस्त आदी की मृत्यू का बद्ला लूगा यदि हमारे हाथों बज जाओगे तो प्रतिशोद भी ले लेना रावर बहुत दिनों के पश्चात रण भूमी में आये हो उस दिन श्रीराम ने दया करके तुम्हें छोड़ दिया था परन्तु आज हम तुम्हें जिवित वावस्त नहीं जाने देंगे मंगल भावन अमंगल हारी रव हो सुदशरत अजिर भिहारी सीता राम चरीत अति बावन मधुर सरस अरुकती मन भावन पुनि पुनि कितने हो सुने सुनाए कि यकी प्यास मुझत न बुझाए कि यकी दे आए कि यकी पुनि को वावन मुझत बुझत आए वावन पुनि दूग मुझत आए का वावन मुझत आए झाल झाल